Hello दोस्तों, अगर आप एक इंस्टाग्राम यूज़र्स हो, इंस्टाग्राम को यूज़ करते हो तो ये video आप ही के लिए। इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, काफ़ी पर्सन को इंस्टाग्राम के अंदर जब वो अपनी इंस्टाग्राम आईडी को लॉगिन कर रहे हैं तो प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पर कुछ अलग-अलग तरीके के उनको जो है ना यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर ऐसा भी इंटरफेस देखने को मिल सकता है, sorry there was a problem with your request, और आपको यहाँ पर दूसरा भी एरर देखने को मिल सकता है जिसमें लिखा हुआ है this link has expired, please request a new one. तो इस तरह से भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। मैं इस video के अंदर बताने वाला हूँ कि ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रही है, आपकी आईडी लॉगिन क्यों नहीं हो रही है। कुछ पर्सन कह रहे हैं कि भाई हमने अपनी आईडी को डीएक्टिवेट किया था और वापस से जब हमने उसको रीएक्टिवेट किया और अपने अकाउंट को जैसे कि लॉगिन कर रहे हैं तो लॉगिन करते वक्त हमें इस तरह के एरर शो हो रहे हैं, हमारी आईडी लॉगिन नहीं हो रही है। तो काफ़ी पर्सन के डीएम्स एंड कमेंट्स मुझे देखने को मिल रहे हैं, तो इसलिए मैं ये छोटा सा video बना करके आपको जो है ना सही इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और कैसे ये सॉल्व होगी। सारी चीज़ें अगर आप जानना चाहते हो, आईडी को लॉगिन करना चाहते हो तो video को बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना होगा। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG help YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो प्रॉब्लम आपको आ रही है वो इसलिए आ रही है कि ये इंस्टाग्राम का एक ग्लिच चल रहा है, कल से चल रहा है, कल सुबह दस बजे से, और ये अभी तक ना सॉल्व नहीं हुआ है। ये बग है, ग्लिच है इंस्टाग्राम का, जो कि जिन लोगों ने अपनी आईडी बंद कर रखी थी, लॉग आउट कर रखी थी, या फिर जो है यहाँ पर उन्होंने डीएक्टिवेट कर रखी थी, वापस से उसको लॉगिन करना चाह रहे हैं तो अकाउंट लॉगिन नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर एरर देखने को मिल रहा है। तो ये ग्लिच है, एक बग है, इंस्टाग्राम इसको जल्द से जल्द फिक्स करेगा। तो आप ये ना सोचें कि आपके अकाउंट में कोई प्रॉब्लम आई है, क्योंकि अगर अकाउंट में प्रॉब्लम आती तो एक या दो पर्सन की आती, लेकिन बहुत लोगों के मैसेज आ रहे हैं जिनको सेम प्रॉब्लम आ रही है। और जो जब ऐसा होता है ना कि जब सेम प्रॉब्लम बहुत लोगों को आती है तो समझो ये इंस्टाग्राम का एक ग्लिच चलता है जो कि आने वाले अपडेट के साथ में फ़िक्स हो जाएगा। आप जो ना अपने इंस्टाग्राम को अपडेट भी कर सकते हो प्ले स्टोर पर जा कर के, और उसके बाद में आप थोड़ा सा बस वेट करें। ऐसा नहीं है कि अकाउंट में कोई प्रॉब्लम हो गई या आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होगा, अकाउंट भी लॉगिन होगा, सब कुछ होगा, थोड़ा सा बस वेट कीजिए, उसके बाद में प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो जाएगी। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।